100 कौरव और 5 पांडवों की ये रोचक बातें शायद आप नहीं जानते होंगे। महाभारत एक विशाल ग्रंथ है, इसमें अनेक रोचक और विचित्र बातों की भरमार है। बहुत ही कम लोगों को इन रोचक बातों की जानकारी है। आइए जानते हैं कौरवों और पांडवों से संबंधित कुछ ऐसी रोचक बातों को जो शायद आप नहीं जानते होंगे। ध्यान देने योग्य बात यह है कि कौरव और पांडव वास्तव में कुरुवंश के नहीं थे, क्योंकि भीष्म पितामह ही अंतिम कौरव थे। महाभारत में कौरवों को हस्तिनापुर नरेश Dhritarashtra और गांधारी का पुत्र माना जाता है। कौरवों की संख्या 100 थी। इसी तरह पांडवों को Dhritarashtra के बड़े भाई पांडु का पुत्र माना जाता है। पांडु के वन गमन के बाद Dhritarashtra को राज्य मिला था, लेकिन वास्तविक सच्चाई यह है कि न तो कौरव Dhritarashtra के पुत्र थे और न ही पांडव पांडु के पुत्र थे। केवल Yuyutsu ही Dhritarashtra का पुत्र था। कुंती ने हस्तिनापुर के राजा पांडु से विवाह किया था। कुंती ने अपने बचपन में दुर्वासा ऋषि की सेवा करके उनसे आशीर्वाद के रूप में एक मंत्र प्राप्त किया था, जिसमें वह किसी भी देवता का आवाहन कर सकती थी। विवाह से पहले ही उसने एक दिन दुर्वासा मुनि के दिए हुए मंत्र की क्षमता परखने के लिए सूर्य देवता का आवाहन किया था, जिससे उसे पुत्र के रूप में कर्ण की प्राप्ति हुई थी। किंदम ऋषि ने पांडु को श्राप दे दिया था, जिस कारण कुंती और माद्री के साथ वे वन में ही रहने लगे थे। कुंती को दुर्वासा के द्वारा दिए गए मंत्र के बारे में जब पांडु को पता चला तो उन्होंने कुंती को उस मंत्र का प्रयोग करके पुत्र प्राप्त करने का अनुरोध किया। तब कुंती ने पुत्र प्राप्ति के लिए उस मंत्र का प्रयोग किया। उसने मंत्रों का प्रयोग करके पुत्र प्राप्ति के लिए विभिन्न देवताओं का आवाहन किया। तब धर्मराज के अंश से युधिष्ठिर का जन्म हुआ। इसी तरह वायुदेव के अंश से भीम और देवराज इंद्र के अंश से अर्जुन का जन्म हुआ। पांडु के कहने पर कुंती ने यह मंत्र माद्री को भी बताया। तब माद्री ने अश्विनी कुमारों के आवाहन करके नकुल और सहदेव को पुत्र के रूप में प्राप्त किया। महर्षि वेदव्यास जी ने Dhritarashtra की पत्नी गांधारी को 100 पुत्रों की माता होने का आशीर्वाद दिया था। समय आने पर गांधारी गर्भवती तो हुई, लेकिन वह गर्भ 2 साल तक पेट में ही रुका रहा। तब गांधारी ने डर से घबराहट में उस गर्भ को गिरा दिया। कहा जाता है कि उसके पेट से लोहे के गोले के समान एक मांस पिंड निकला। तब महर्षि वेदव्यास जी वहां पहुंचकर गांधारी से कहा कि तुम 100 कुंड बनवाकर उन सभी कुंडों में घी भर दो और उसकी रक्षा करने की व्यवस्था करो। फिर वेदव्यास जी ने गांधारी को उसके गर्भ से निकले मांस पिंड पर शीतल जल छिड़कने के लिए कहा। जल छिड़कते ही उस मांस पिंड के 101 टुकड़े हो गए। वेदव्यास की आज्ञा के अनुसार गांधारी ने उन सभी मांस पिंडों को घी से भरे हुए कुंडों में रख दिया। 2 वर्ष के बाद उन कुंडों से पहले दुर्योधन का जन्म हुआ और उसके बाद बाकी सभी पुत्रों का। आपको बता दूं कि जिस दिन दुर्योधन का जन्म हुआ था उसी दिन भीम का भी जन्म हुआ था। कहा जाता है कि जन्म लेने के तुरंत बाद दुर्योधन गधे की तरह रेंकने लगा। उसकी आवाज सुनकर गधे, गीदड़, कौवे और गिद्ध भी शोर मचाने लगे। आंधी तूफान चलने लगी और अनेक जगहों पर आग भी लग गई। यह सब देखकर विदुर ने राजा Dhritarashtra को कहा कि आपका यह पुत्र निश्चित ही कुल का नाश करने वाला बनेगा।
इसलिए आप इस पुत्र का त्याग कर दीजिए। लेकिन पुत्र मोह में पड़कर धृतराष्ट्र ने दुर्योधन का त्याग नहीं किया। 100 पुत्रों के अतिरिक्त गांधारी को एक पुत्री भी थी जिसका नाम दुशाला था, जिसका विवाह राजा जयद्रथ के साथ हुआ था। कौरवों के अतिरिक्त धृतराष्ट्र का एक पुत्र और भी था जिसका नाम Yuyutsu था। बताया जाता है कि जिस समय गांधारी गर्भवती थी उन्हीं दिनों धृतराष्ट्र ने अपनी दासी, जो एक वैश्य कन्या थी, उसके साथ शारीरिक संबंध स्थापित किया था, जिससे उसे Yuyutsu नामक संतान की प्राप्ति हुई थी। महाभारत के युद्ध में Yuyutsu बाद में पांडवों के पक्ष में चले गए थे। एक बार दुर्योधन ने छल करके भीम को जहर खिला दिया था और गंगा नदी में फेंक दिया। भीम बेहोश थे और इसी हालत में गंगा में बहते बहते वे नागलोक पहुंच गए। नागलोक में भीम को विषैले नागों ने खूब डसा, जिससे भीम के शरीर में जहर का असर खत्म हो गया और वे होश में आ गए। अब वे नागों को पटक पटक कर मारने लगे। यह जानकर नागराज वासुकी स्वयं भीम के पास आए। वासुकी के साथ आर्यक नाग ने भीम को पहचान लिया। आर्यक नाग भीम के नाना का नाना था। आर्यक नाग ने प्रसन्न होकर भीम को एक कुंड का रस पिलाया, जिससे भीम के शरीर में 1000 हाथियों का बल आ गया और वे पहले से भी ज्यादा बलवान हो गए। Dronacharya अपने पुत्र अश्वत्थामा को बहुत प्रेम करते थे। उन्होंने अपने शिष्यों को पानी लाने के लिए बर्तन दिए थे। अश्वत्थामा बर्तन में सबसे पहले पानी भरकर पिता के पास पहुंच जाते हैं और उनसे गुप्त विद्याएं सीख लेते थे। जब अर्जुन ने यह बात जानी तो वह वर्णास्त्र से अपना बर्तन में तुरंत जल भरकर द्रोणाचार्य के पास पहुंच जाते। यही वजह थी कि अर्जुन और अश्वत्थामा की शिक्षा एक समान हुई। जब पांडव लाक्षागृह में वारणावत जाने लगे तो विदुर जी ने सांकेतिक भाषा में युधिष्ठिर को उस महल का रहस्य और कौरवों की साजिश की बात बता दी। साथ ही उसने बचने के उपाय भी बता दिए। दरअसल यह महल लाख का बना गया था, जिसमें आग लगाकर पांडवों को मार डालने की योजना थी। विदुर जी के द्वारा सावधान कर दिए जाने के बाद एक दिन कुंती ने ब्राह्मण भोज करवाया था। जब सभी लोग भोजन करने चले गए तब वहां एक भील स्त्री अपने 5 पुत्रों के साथ भोजन मांगने आई और भोजन करने के बाद वह अपने पुत्रों सहित वहीं सो गई। उस रात भीम ने स्वयं महल में आग लगा दिया और सभी गुप्त रास्ते से बाहर निकल गए। लोगों ने जब भील स्त्री और उसके साथ 5 शव देखे तो उन्हें लगा कि कुंती सहित पांडव जलकर मर गए हैं। भीम ने गदा युद्ध में दुर्योधन की जंघा तोड़ दी थी। वह खून से लथपथ होकर रणभूमि पर गिरा हुआ था। उसी अवस्था में वह श्री कृष्ण की ओर देखते हुए अपने हाथ की 3 अंगुलियों को बार बार उठाकर कुछ बताने की कोशिश कर रहा था। ऐसे में श्री कृष्ण उसके निकट जाकर पूछने लगे कि क्या तुम कुछ कहना चाहते हो? तब उसने श्री कृष्ण को बताया कि उसने महाभारत युद्ध में 3 बड़ी गलतियां की है, जिनके कारण वह युद्ध में हार गया और उसकी आज यह दुर्दशा हुई है। यदि वह पहले ही इन गलतियों को पहचान लेता तो आज जीत उसकी होती। जब श्री कृष्ण ने दुर्योधन से उसकी उन 3 गलतियों के बारे में पूछा तो उसने बताया कि पहली गलती यह थी कि उसने स्वयं नारायण के स्थान पर उनकी नारायणी सेना को चुना। दूसरी गलती उसने यह बताई कि माता गांधारी के बार बार कहने पर भी वह उनके सामने पत्तों की लंगोटी पहनकर गया। तीसरी गलती यह थी कि युद्ध में सबसे अंत में जाने की भूल की। दुर्योधन ने कहा कि अगर वह युद्ध में पहले जाता तो कई बातों को समझ सकता था और शायद उसके भाइयों और मित्रों की जान भी बच जाती। श्री कृष्ण ने नम्रता के साथ दुर्योधन की सभी बातों को सुना, लेकिन अंत में उससे यह कहा, तुम्हारी हार का सबसे बड़ा कारण अधर्म है और अपनी ही कुल की वधू का चीर हरण करवाना। तुमने खुद ही अपने कर्मों से अपना भाग्य को लिखा। अर्जुन ने श्री कृष्ण की बहन सुभद्रा से विवाह किया था, इस कारण अर्जुन कृष्ण के जीजा थे। दूसरी तरफ दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा ने श्री कृष्ण के पुत्र सांब से प्रेम विवाह किया था और इस नाते कृष्ण दुर्योधन के समधी थे। अर्जुन की माता कुंती श्री कृष्ण की बुआ यानी वसुदेव जी की बहन थी। अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु की पत्नी वत्सला श्री कृष्ण के भाई बलराम की पुत्री थी। अब सोचिए इन सभी का आपस में क्या रिश्ता हुआ। पांडु को दो पत्नियां थीं, कुंती और माद्री। माद्री के भाई और नकुल तथा सहदेव के सगे मामा शल्य के पास विशाल सेना थी, लेकिन जब वे महाभारत युद्ध में भाग लेने आ रहे थे तो रास्ते में रुकने और उनके दुर्योधन ने खूब आदर सत्कार किया था, जिससे प्रसन्न होकर उन्होंने दुर्योधन का युद्ध में साथ दिया था। दुर्योधन को अपने सगे मामा शकुनी का भी भरपूर साथ मिला था। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।